ब्रह्माजी के दुर्गा कवच में वर्णित नौ दुर्गा नौ विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नौ दुर्गा वास्तों में दिव्य गुणों वाली नौ आउशधियां हैं। ये वशधियां प्राणियों के समस्त रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। ये समस्त प्राणियों की पांचू ग्यानेंद्रियों और पांचू करमेंद्रियों पर प्रभावशाली हैं। नौदुर्गा को लेकर धार्मिक और आधात्मिक महात्तो है ही, साथ ही स्वास्ति की लिहाद से भी नौरात्र का महात्वपूर्ण स्थान है, विशेश महात्तो है। नौदुर्गा के नौरूपों को आउशदियों के प्रतीक के तोर पर भी जाना जाता है। मारकंडिये चिकित्सा पद्धती और दुर्गा कवच में इसका उलेक है। नौ आउशदि स्वरूपों को सरुप्रथम मारकंडिये चिकित्सा पद्धती के रूप में दर्शा है गया। और चिकित्सा प्रणाली के इस रहस्य को ब्रुम्भा जी द्वारा उपदेश में दुर्गा कवच कहा गया। इसलिए प्रतेक देवी आईरवेद की भाषा में मनुष्य की प्रतेक बीमारी को ठीक करने के साथ ही रक्त का संचालन, उचित और साफ करने का काम करती है। आईरवेद में इन आउशदियों को समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली कहा जाता है। तो संबंधित रोगों में भी नौरात्र शुब फल देने वाले साबित होंगे। देवी के इन स्वरूपों को हम स्वास्त की संजीवनी देने वाला मान सकते हैं। देवी मा का पंचम स्वरूप यानि इसकंद माता अर्थाद अलसी। नौरुगा का पंचमा स्वरूप इसकंद माता है। जिनें पारवती एवं उमा भी कहते हैं। ये आउशदी के रूप में अलसी में विद्धमान है। ये वाद, पित, कफ, रोगों की नाशक आउशदी है। अलसी को हम फ्लैक सीट्स भी कहते हैं। अलसी एक ऐसा खाद्य पदार्थ है जिसका सेवन जिस रूप में किया जाए फायदेमंद ही होता है। अलसी के बीज और पाउडर में कई ऐसे आउशदी अगुण मौजूद होते हैं, जो कई बीमारियों से शरीर को निजा दिलाते हैं। अलसी में कई ऐसे पोशक टत्तो होते हैं जो मानो शरीर के लिए स्वास्थ वर्धक हैं। अलसी, ओमेगा 3, फैटी ऐसिड, बिटामिन B1, प्रोटीन, फाइबर, मेगनीशियम, मेगनीज, फासफोरस, सेलेनियम, आईरन इत्यादी का एक बढ़िया श्रूथ है। भरपूर मात्रा में ओमेगा 3, फैटी ऐसिड मौझूद होने से अलसी हमारे शरीर के इम्मिन सिस्टम को मजबूत करता है और हमारे शरीर को कई बीमारियों से बचाता है। खाली पेट अलसी खाने से पेट साफ होता है और पाचन क्रिया मजबूत होती है। अलसी में हाई फैवर और लो काईब्रोहडेक्ट होता है जो वजन कम करने के लिए काफी फायदेमन माना जाता है। प्रचूर मात्रा में फैवर का सेवन करने से तोचा पर नमी और सुन्दरता बरकरहर रहती है। अलसी के बीच का नियमित रूप से सेवन करने पर खराब कोलिस्टराल कम होते हैं। अलसी में मौझूद फैवर घूल जाती है और इनसान में अत्यदिक भूक मिटाती है जिसके कारण इसमें वजन को कम करने की शमता आती है। यदि नियमित रूप से इसका सेवन किया जाए तो ये फैवर पेट को भर देती है और मस्तिष्क तक ये संदेश भेज देती है कि अब खाने की जरूरत खत्म हो चकी है। इसलिए अब खाना रोग दिया जाए। चुकि अलसी के पौधे में ओमेगा 3 पाया जाता है जिससे ये हार्ट पीट को सामान ने रखने में मदद करता है। फाइबर युक्त होने की वज़े से अलसी पाचन तंत्र के लिए भी चमतकारी सावित होता है। इसके सेवन से पेट समधी बीमारियां जैसे डाइरिया, कब्स, सूजन में रहात मिलती है। अलसी के बीच को नाशने में खाने की भी सला दी जाती है। अलसी में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है, फाइबर होता है। अलसी में मौझूद फाइवर पाचन क्रिया को संयमित भी रखती है अलसी का प्रियोग कर कैंसर से भी बचाव किया जा सकता है अलसी के तेल में मौझूद एंटी आक्सिडेंट कैंसर के खतरी को कम करता है जाहर है कि अलसी में ऐसे ततो मौझूद होते हैं जो हमारे शरीर के इम्यून सिस्टम को मजबूत करते हैं जो कैंसर पहलाने वाली कोशिकाओं को बढ़ने से रोबता है आज के बदलते परवेश में हर दूसरे इंसान को डाइबिटीस की समस्या होती है ऐसे में अलसी का उपयोग शरीर में बढ़े हुए शुगर लेविल को चमतकारिक रूप से दुरुस्त करता है अलसी के पौधे में पाये जाने वाला लिगनन शरीर में बलट शुगर लेवल को नियंतरित करता है एक चम्मच अलसी का एक महिने तक नियमित रूप से सेवन करने से रक्त में शुगर की मातरा कम होती है कुलेस्टरॉल घर जाता है बदलते मौसम की वज़े से अकसर लोगों में सर्दी जुकाम की समस्या हो जाती है अगर जुकाम जादा हो जाए तो कफ बन जाता है कफ की वज़े से काफी परिशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है चुकि अलसी की तासीर गर्म होती है इसलिए ये कफ को पिगलाने में मददगार होती है इसके सेवन से गले और श्वास नली में जमा हुआ कफ पिगल कर बाहरा जाता है अलसी का पौधा बिटामिन B से भरपूर होता है ये बिटामिन तोचा के लिए काफी अच्छा होता है इससे तोचा का रुखा पंदूर होता है और तोचा में जमा काती है साथ ही ओमेगा 3 के वज़ा से चेहरे के दाग धब्बे भी सही हो जाते हैं तुचा के अलावा अलसी नाखून और आपकों को भी फायदा पहुचाता है विटामिन और ओमेगा 3 का फायदा तुचा के साथ साथ बालों को भी होता है इससे जड़ते हुए बालों और गंजेपन को रोकने में मदद मिलती है नियमित रूप से अलसी का तेल लगाने से बाल स्वस्त होते हैं और जणे मस्बूत होती है हजार गुणों वाली अलसी आँखों के लिए भी फायदे मन्द है जिन लोगों की आँखों में सूखे बन के शिकायत होती है उन्हें अलसी के तेल का प्रियोग खाने में करना चाहिए इससे आँखों में काफी फायदा पहुंसता है अगली कड़ी में देवी मा के छठवे स्वरूप मा कात्याइनी की चर्चा होगी और बताएंगे आपको मा कात्याइनी के आउशदी महत्तु के बारे में यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अन्रोध है कि अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें धन्यवाद, देवी मा की कृपा आप पर सदयों बनी रहे, जै मादूर के